FPS का क्या मतलब होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। FPS का वैसे तो कई तरीके से इस्तेमाल किया जा सकता है, लेकिन आमतौर पर इसका इस्तेमाल जो है वो वीडियोस में किया जाता है। जब कोई भी वीडियो रिकॉर्ड की जाती है या प्ले की जाती है या कोई animation होता है तो उसमें FPS होता है। FPS का मतलब होता है फ्रेम पर सेकंड, यानी कि एक सेकंड में जो फ्रेम है, जो फोटो है, वो कितनी बार बदली है उसको FPS कहते हैं। यानी कि जैसे एक कोई वीडियो चल रही है तो वो वीडियो में एक्चुअल में फ़ोटो होती हैं जो बहुत तेज़ी से बदलती हैं, तो उससे हमें वो फ़ोटो मूव करती हुई दिखाई देती हैं। तो जितना FPS ज़्यादा होगा उतनी वो फ़ोटो, उतनी वो वीडियो जो है स्मूथ हमें दिखाई देगी। तो FPS मतलब कि एक सेकंड में कितने बार वो फ्रेम रिफ्रेश हो रहा है, कितनी बार नई फ़ोटो जो है वो आ रही है स्क्रीन पर, उसको FPS कहते हैं। और आमतौर पर ये जो है पहले 30 FPS की वीडियोस को भी अच्छा माना जाता था, फिर 60 FPS आया, अब आजकल तो 120, 240 या उससे भी ज़्यादा FPS पर वीडियोस रिकॉर्ड की जाती हैं और डिस्प्ले भी ऐसी आ गई हैं जो सपोर्ट करती हैं इतने FPS वाले रिफ्रेश रेट को। तो इसके बारे में अगर आप और डिटेल से पढ़ना चाहें तो पढ़ सकते हैं और इसको और बेहतर तरीके से समझ सकते हैं।
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।